अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज के इस वीडियो में जो भी आप यहाँ इस वीडियो में देख रहे हैं, इस मेकअप का लुक मैं आपको क्रिएट करके बताऊंगी। और साथ ही साथ अगर आप बिगिनर्स हो तो आपको फ़िक्र कर, फ़िक्र ना करें, क्योंकि ये बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में इतना अच्छा मेकअप आपको का ट्यूटोरियल मैं लेकर आ चुकी हूँ। तो आप बिना टेंशन लिए, बिना कोई परवाह किए, बस 500 रुपीज़ के अंदर ही ये सिंपल सा मेकअप आप कर सकते हैं। सिंपल ही नहीं बल्कि आप वेडिंग्स में भी मेकअप को यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ पार्टीज़ में भी यूज़ कर सकते हैं, या चाहे फेयरवेल पार्टी हो या चाहे टेंथ बैच वालों की पार्टी हो या चाहे अपनी बहन की शादी हो, फिर चाहे क्यों ना खुद की शादी हो, आप ज़रूर इस मेकअप को ट्राई कीजिए। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो वक्त ज़ाया ना करें, जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के अमेजिंग वीडियोस आप तक पहुंचे। तो और साथ ही साथ उसके बेल नोटिफिकेशन का भी बटन ज़रूर क्लिक कीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मेरे वीडियोस की जब भी मैं अपडेट करूं। और मैं आपको बता दूं कि मैं, मेरा एक इंस्टाग्राम भी पेज है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। और एक स्पेशल पॉइंट, आप इतना सारा महंगे महंगे प्रोडक्ट्स ख़रीदने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। मेरे इंस्टाग्राम पर पेज पर आपको अफोर्डेबल प्राइस पर कॉस्मेटिक्स के प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, आप जाकर वहाँ पर चेक कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मुझे इंस्टाग्राम के पेज से ही डीएम कीजिए, मैं ऑर्डर्स को प्लेस कर दूँगी और बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में आपको प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। उसी प्रोडक्ट से मैंने आज इसी मेकअप को क्रिएट किया है, लुक दिया है, आप देख ले सकते हैं। तो मैं इसका पहले डेमो बता दूंगी आपको, फिर इसके बाद मेरे लुक्स बता दूंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो चलिए makeup Look क्रिएट करते हैं। यहाँ पर मैं टोनर ले रही हूँ रोज़ वाटर। यहाँ पर मैंने कॉटन पैड गीला कर लिया था और मैं अपने फेस को इस कॉटन पैड से क्लीन कर लूँगी। आप चाहे कौन सा भी टोनर ले लीजिए, स्किन को ये हाइड्रेट करता है। और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एलोवेरा का जेल एज ए मॉइस्चराइज़र। आप कौन सा भी मॉइस्चराइज़र ले लीजिए, मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है, ये स्किप नहीं करना चाहिए आपको। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ निविया का लाइट मॉइस्चराइज़र क्रीम, इसका भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है। किसी के पास सनस्क्रीन नहीं है तो आप ये मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। मॉइस्चराइज़र लगाने से आपका मेकअप काला नहीं पड़ता। और ये ऑल इन वन सीरम है, आप ज़रूर इसे यूज़ करें। आप नहीं तो भी आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक बेस क्रिएट कर रही हूँ ताकि मेरी स्किन को कुछ इफेक्ट ना हो इस मेकअप से। आप ज़रूर इस लेयर को क्रिएट करिएगा। नेक्स्ट आप मैं प्राइमर लगा रही हूँ, ब्लू हेवन का प्राइमर है। प्राइमर लगाने से आपका मेकअप बहुत ही अच्छा फ्लॉलेस दिखता है और साथ ही साथ आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहता है।
इसे भी आप स्किप मत करिएगा प्राइमर को। आप मैं यहाँ पर ले रही हूँ लैक्मे का फाउंडेशन। फाउंडेशन के अप्लाई करने के कई सारे मेथड्स होते हैं, ब्रश, फिंगर्स या स्पॉन्ज। मैं यहाँ पर थोड़ा सा मटेरियल फाउंडेशन का ले लूँगी और थोड़ा सा टैप टैप करके अपने फिंगर्स से स्प्रेड कर लूँगी। अगर आप बिगिनर है तो ऐसा इस मेथड से करिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लुक देगा फ्लॉलेस। नेक्स्ट मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसे ब्लेंड कर लूँगी। अच्छे तरह से आपको ब्लेंड करना है। ब्लेंड करने से पहले आपको स्पॉन्ज को गीला कर लेना है। नेक्स्ट आप तो ही आपका फाउंडेशन बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड होता है। यहाँ पर मैं एडीएस का डबल एक्शन का कंसीलर ले रही हूँ। इसके ऊपर भी मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, आप जाकर मेरे चैनल को चेक कर सकते हैं। ये कंसीलर हमारे डार्क स्पॉट्स बहुत अच्छे से कवर करता है, जो कि मेरा फाउंडेशन नहीं कर चुका नहीं करा। वो सारे कंसीलर्स काम करते हैं, डार्क स्पॉट्स, पैचेस, पिगमेंटेशन सारे कवर होते हैं यहाँ पर। और आप देख ले सकते हैं कितना अच्छा सा ये नेचुरल लुक दे रहा है, कुछ ऐसा नहीं लग रहा है कि हेवी मेकअप लग रहा है आपको। और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ चिक्स एंड आइज़ का आई शेडो पैलेट है ये। आप कौन सा भी पैलेट ले सकते हैं और कौन सा भी आई शेडो का कलर चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर करूँगी सबसे पहले अपने आईब्रोज़ को शेप करूँगी। तो उसके लिए आपको करना कुछ नहीं होगा, बस एक ब्रश लेना है आपको, जो कि मैंने अभी वीडियो में बताया, और आपको आईब्रोज़ को कर लेना है और अकॉर्डिंग टू your eyebrows के शेप से ही आपको आईब्रोज़ का शेप देना है, बाहर नहीं जाना है आपको। जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है आपको टैप रिमूव करके ही आपको आईब्रोज़ को अप्लाई करना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ये कलर ये शेड ले रही हूँ अपना क्रीज लाइन क्रिएट करने के लिए। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर आपका आइज़ का मेकअप पॉपआउट होना है तो आपको सबसे पहले क्रीज लाइन क्रिएट करनी होगी, तो ही आपका आई शेडो का लुक बहुत ही अच्छा दिखेगा। कुछ लोग आई शेडो को फिंगर से ही अप्लाई करते हैं या नहीं तो ब्रश से भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल आपको क्रीज लाइन ब्रश से ही अप्लाई करना होगा। नेक्स्ट बाकी का नेक्स्ट स्टेप जो है आप ज़रूर फिंगर से यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे थोड़ा डिफरेंट लुक देना था तो मैंने यहाँ पर डार्क कलर का शेड ले लिया है और अब मैं यहाँ पर ग्लिटरी लुक दे रही हूँ। इसे मैं फिंगर से ही, सॉरी ब्रश से ही अप्लाई कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे फिंगर से भी अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत ही 500 के अंदर का मेकअप है, जो कि बिगिनर्स है उनके लिए मेकअप बहुत ही यूज़फुल है और साथ ही साथ बजट के अंदर ये मेकअप है। अगर नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ चिक्स। चिक्स पे जो भी आप लगाते हो ना ब्लश कलर का, मैं वो शिमर ही ले रही हूँ क्योंकि मुझे डिफरेंट लुक देना था। और अब मैं यहाँ पर डैजलर का आईलाइनर ले रही हूँ। आईलाइनर लगाना बहुत ज़रूरी होता है, क्यों उससे ही आपका आइज़ का लुक बहुत ही अच्छा दिख के आता है जब भी आप मेकअप करते हो। मुझे कैमरे में दिख नहीं रहा था तो मैं थोड़ा सा मिरर की हेल्प लेकर अपना आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। फ़िलहाल मैं वन आई पर लग, कर दिया है। अब मैं आपको स्किप करके बता दूँगी। ये देख लीजिए किस तरह से मैंने क्रिएट करा। अगर आपको इस मेथड को भी जाना है तो मुझे नीचे कमेंट्स कीजिए। और अब मैं यहाँ पर ब्लश लगा रही हूँ, ये देख लीजिए। ब्लश आपको ऊपर के साइड ही लगाना है। नेक्स्ट आपको ब्रश से आपको ब्लेंड कर लेना है ताकि बहुत ही अच्छा फ्लॉलेस लुक दे। आप देख लीजिए चिक्स चिक्स पर लगा रही हूँ और यहाँ पर मैं एम एंड एम का हाइलाइटर का पैलेट यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर हाईलाइट करने के लिए ये भी मैं फिंगर से ही लगा रही हूँ क्योंकि कुछ लोगों को फिंगर से लगाना कंफर्टेबल होता है। आपकी मर्ज़ी, आप जिससे कंफर्टेबल है उस तरह से आप मेकअप कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने हाइलाइटर भी लगा लिया और इसे अच्छे से मैंने ब्रश की हेल्प से ब्लेंड भी कर रखा है। आपको बहुत जैसा मैंने स्टेप्स बता रही हूँ वैसे ही आप फॉलो कीजिए। और ये ब्रॉन्ज़र लगा रही हूँ मैं। ब्रॉन्ज़र हमारे फेस को थोड़ा सा स्लिमी लुक देगा। किसी के चबी चिक्स है तो उनको ये चबी नहीं दिखने देगा, स्लिम लुक देगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ये ए डी एस का मैटे चेरी, रेड चेरी का कलर ले रही हूँ लिपस्टिक और अभी इसे अप्लाई कर लेना है। इसे अप्लाई करने से पहले आपको आउटलाइन क्रिएट कर लेना है। नेक्स्ट इसे अप्लाई कर लेना है। अगर इन केस आपकी लिपस्टिक आउटलाइन के बाहर आ जाती तो थोड़ा सा फाउंडेशन ले लेना है आपको और ब्यूटी ब्लेंडर से आपको इसे करेक्ट कर लेना है। ये रहा मेरा आज का मेकअप। ब्लेंडर से मेकअप को टैप टैप कर लीजिए।
आपको वीडियो पसंद आ गई हो तो ज़रूर इसे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कर देना भाई, क्योंकि ये रात के दो बज रहे हैं, दो बजे वीडियो को शूट करना बहुत ही मुश्किल होता है और साथ ही साथ इस मेकअप को भी क्रिएट करना थोड़ा सा प्रॉब्लम ही होता है। तो बगैर लाइक करे आप नहीं जाइएगा। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी करें और साथ ही साथ बेल आइकन का भी बटन ज़रूर क्लिक करें। और होप आपको ये वीडियो पसंद आ गई हो मेकअप ट्यूटोरियल की। अगर आप बिगिनर हैं तो उनके लिए बहुत ही अच्छा क्लैरिफिकेशन दे रखा है। अगर आप मुझे वीडियो सजेस्ट कर सकते हैं जैसे कि मैं किस पर वीडियोस बनाऊँ, इसके सजेशन के लिए मुझे नीचे कमेंट्स कीजिए। और अगर आपको ये मेरा makeup Look बहुत ही पसंद आ रहा है तो आप अपने प्यारे बहनों, सिस्टर्स या फ्रेंड्स किसके साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। कर देते हैं आप लोग, बहुत प्यारे हो ना, तो लाइक तो ज़रूर करते हो और साथ ही साथ सब्सक्राइब भी करते हो। और मैं आपको बता दूं, मैं इंस्टाग्राम पर भी अवेलेबल हूँ, वहाँ पर आपको कई सारे मेकअप के प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे अफोर्डेबल रेंज में। तो आप ज़रूर मेरे इंस्टाग्राम के पेज को भी एक विजिट दे देना। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो फॉलो भी कर सकते हैं। तो फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और हाँ, एक बात बताना तो मैं भूल ही गई, अगर आपको ये makeup Look कितना अच्छा लगा, अगर आप बिगिनर हैं तो आपको कितना इफेक्टिव रहा वीडियो, तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट्स कीजिए, क्योंकि मुझे आपके कमेंट से ही बहुत अच्छी खुशी मिलती है। तो फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।